अब खबर आ रही है सुशांत सिंह राजपूत की आत्मा को भी लेकर। जी हां, जैसा कि आप जानते हैं कि लोग टैरोट कार्ड रीडिंग की मदद से अपना भविष्य जानने की कोशिश करते हैं और जब सुशांत सिंह राजपूत के साथ चौदह जून दो हज़ार बीस को हादसा हुआ था तो इस बीच एक फॉरेनर शख्स ने भी सुशांत सिंह राजपूत की आत्मा से बात करने का दावा किया था और कई सारे खुलासे भी किए थे। लेकिन वही अब सुशांत सिंह राजपूत को दुनिया को कहे हुए अलविदा कहे हुए पांच महीने का वक्त बीत चुका है, लेकिन इस बीच भी सुशांत के फैंस की उम्मीद सुशांत के लिए इंसाफ की। ऐसे में सुशांत सिंह राजपूत की आत्मा को लेकर एक लड़की ने टैरोट कार्ड रीडिंग की और इसमें सुशांत सिंह राजपूत की आत्मा से बात करने की कोशिश की, जिसमें उसने कहा कि उसने सुशांत सिंह राजपूत की आत्मा से बात की और टैरोट कार्ड रीडिंग की मदद से उससे इस बात का एहसास हो रहा है कि सुशांत सिंह राजपूत काफी दर्द में है, काफी तकलीफ में है, उसकी आत्मा अभी भी यही भटक रही है इंसाफ के लिए। वो चाहता है उसे इंसाफ मिले, वो चाहता है जिसने भी उसके साथ गलत किया है उन्हें सजा मिले और उनका असली चेहरा भी सामने आए। लेकिन उसे समझ नहीं आ रहा कि आखिर ये सब कैसे होगा। सुशांत सिंह राजपूत आज भी इस बात को लेकर तड़प रहे हैं कि जीते जी उनकी जिंदगी में उन्हें कुछ भी अच्छा नहीं मिला। उनके दोस्त, उनके यार सभी झूठे थे और सभी धोखेबाज, जिन्हों जिन्होंने उन्हें धोखा दिया और यहाँ पर सुशांत सिंह राजपूत की जिंदगी खत्म कर दी। लेकिन अब वो चाहते हैं कि उनकी जिंदगी में जाने के बाद उन्हें इंसाफ मिले और इंसाफ के साथ उन लोगों का दरिंदगी वाला चेहरा सामने आए जिन्होंने सुशांत सिंह राजपूत की जिंदगी पूरी तरह से स्पॉइल कर दी। तो इस तरीके से उस लड़की ने टैरोट कार्ड की रीडिंग की मदद से सुशांत सिंह राजपूत की आत्मा को लेकर कई सारे खुलासे किए। उसने कहा कि सुशांत सिंह राजपूत आज भी अपने इंसाफ के लिए तड़प रहा है, वो आज भी यही है, उसे अभी भी मुक्ति नहीं मिली है, वो चाहता है उसे इंसाफ मिले। और साथ ही उसने ये भी कहा कि वो ankita lokhande के इस तरह से मूव ऑन होने को लेकर काफी ज्यादा खुश है, वो विकी के साथ काफी खुश नजर आ रही है और मैं चाहता हूं कि अंकिता यूं ही खुश रहे और अंकिता हमेशा ऐसे ही हंसती और मुस्कुराती रहे। तो यह है पूरी सच्चाई, जहां पर टैरोट कार्ड रीडिंग की मदद से सुशांत सिंह राजपूत के जाने के बाद भी उससे बात करने की सच्चाई को लेकर हमने खुलासा किया है, जहां पर आज भी सुशांत सिंह राजपूत की आत्मा दुखी है सिर्फ इस बात से कि उसे इंसाफ चाहिए जो अभी तक नहीं मिला। Next nine life से रजनी की रिपोर्ट।